नमस्कार दोस्तों, हमारे अपनी यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। इस वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं बिहार में कोरोना की क्या स्थिति है। बिहार में दोस्तों लगातार जो है कोरोना के जो मामले हैं वो बढ़ते जा रहे हैं। इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि बिहार में कुल टोटल कितना आंकड़ा हो गया है, साथ ही साथ किन जिलों में जो है स्थिति काफ़ी ज़्यादा ख़राब है और किन में जो है मामले नए नए आ रहे हैं। आपसे रिक्वेस्ट है फ्रेंड्स, यदि आप हमारे इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ फ्रेंड आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। दोस्तों बिहार में जब शुरुआत में कोरोना के मामले जो है बहुत ही कम आ रहे थे, उसका एक रीज़न है, दो रीज़न ऐसे हो सकते थे। एक या तो यहाँ मामले ही नहीं है कोरोना के, या फिर वहाँ पे टेस्टिंग। तो दोस्तों टेस्टिंग भी पहले काफ़ी कम हो रही थी। वहाँ पे पहले सीवान में ज़्यादातर मामले देखने को आए थे, क्योंकि एक ही पर एक व्यक्ति की वजह से ही एक ही गाँव में लगभग इक्कीस बाईस के आसपास लोग जो है सीवान में संक्रमित पाए गए थे। लेकिन दोस्तों जब बिहार में टेस्टिंग बढ़ना शुरू हुई तो बिहार में भी फ्रेंड्स कोरोना का जो ग्राफ है वो बढ़ना शुरू हुआ। अब जो है बिहार में 200 प्लस आंकड़ा जो है पहुंच गया है। दोस्तों 24 अप्रैल को जब चेक रिजल्ट आए, जो जांच के लिए जो सैंपल गए थे, उसमें दोस्तों तिरपन लोग जो है नए पॉजिटिव पाए गए और इस प्रकार से बिहार में जो आंकड़ा है दोस्तों संक्रमित लोगों का 223 पर आ पहुंचा। वहीं दोस्तों यदि हम बात करें बिहार में ज़्यादातर यदि हम सीवान को छोड़ दिए जाए, सीवान में मामले नहीं आ रहे हैं क्योंकि दोस्तों वहाँ पे ठीक ठाक सब स्थिति प्रशासन संभाले हुए है। लेकिन दोस्तों नए ज़िलों में जो है मामले फिर आने लगे हैं, जैसे मुंगेर में काफ़ी मामले बढ़ रहे हैं, नालंदा में, पटना, ये बक्सर, इन ज़िलों में दोस्तों बिहार के ज़्यादातर जो मामले हैं इनमें ही आ रहे हैं। सीवान में दोस्तों मामले रुक गए हैं, लेकिन 30 के आसपास वहाँ पे पहले से मामले हैं। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि आप सरकार की गाइडलाइंस का पालन करें, लॉकडाउन को बनाए रखें और घर में ही रहें। बिना मतलब कि जब तक तो बहुत ही ज़्यादा इमरजेंसी में नहीं हो तब तक घर से ना निकलें, और जब भी घर से बाहर निकलें तो सैनिटाइज़र, मास्क ये सब लगा के निकलें। और आप अपने परिवार का और आपका प्लीज़ ख्याल रखिए। और वीडियो अच्छा लगा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को सब जो है लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।